तो हेलो गाइस कैसे हो आप लोग आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि यूट्यूब सब्सक्राइबर कैसे बढ़ा है आज की इस वीडियो में आपके लिए एक और नई ट्रिक लेकर आया हूं और वो नई ट्रिक तो पिछली वाली वीडियो से भी काफी एड प्रभी रखी है और क्या चाहिए वो सारी अगर आप रिक्वेस्ट करोगे कमेंट में लाइव कमेंट कर दोगे तो आपके चैनल को चेक करेंगे और आपको काफी सारे व्यूज मिलने वाले हैं तो अगर आपको पिछली वीडियो पसंद आई ये तो दोस्तों ये वीडियो भी आपको काफी ज्यादा पसंद आने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपके लिए फिर से एक एडवांस ट्रिक लेकर आया हूं और ये ट्रिक तो आपके लिए काफी ज्यादा एडवांस होने वाली और पिछली वीडियो से भी काफी ज्यादा एडवांस वीडियो है तो आप वीडियो पर बने रहेगा, आपकी पूरी-पूरी help होगी, और आपके subscriber भी काफी जादा बढ़ने वाले हैं, तो बस आप वीडियो पर बने रहेगे, आपकी पूरी-पूरी help करने की मैं कोशिश हमेशہ करता हूं, और इस वीडियो में आपको बहुती मज़ा आने वाला है मैं हूँ इम किंग और ये वीडियो देखने के बात दोस्तों आप बनने वाले हैं किंग अभी तक आपने हमारे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी टिपस और टिक्स लेकर आता रहता हूँ और सबीका चैनल अच्छे से ग्रो हो जाए तो अब इस वीडियो में आपको क्या बताने वाला हूँ दोस्तों एक अच्छा सा वीडियो के बारे में पहले से पता यानि कि ठम्नेल पर जो आप देखते हो वह आपको बताने चल गया कि इस वीडियो के अंदर यह चीज है तो आप उस वीडियो को कभी भी नई देखोगे लेकिन अगर आपको किसी ठम्नेल पर कंफुजन लग रहा है या पिर आप उसक को बारे में सोचने लग गई हो आप सोच विचार में पढ़ गए हो कि इस वीडियो के अंदर क्या होने वाला है तो उसे बोलते हैं दोस्तों हर बंदे के दिमाग में दोस्तों confusion आता ही है अगर आपको किसी चीज के बारे में पहले से पता है तो आप उस चीज को बिल्कुल भी नई देखोगे लेकिन अगर आपको उस चीज के बारे में थोड़ा बहुत confusion है तो वो चीज आप जरूर देखोगे तो आपको थमनेल में दोस्तों क्या करना है कि थोड़ा confusion पेदा करना यानि कि clickbait करना है clickbait दोस्तों एकदम सही होना चाहिए दोस्तों यू नहीं कि आप थमनेल के अंदर कुछ और बता रहे हो वीडियो के अंदर कुछ और एसा बिल्कुल भी नहीं करना ये बिल्कुल YouTube के खिलाब है YouTube policy के खिला यानि कि यह formula आपको एकदम याद कर लेना है और इसे apply कर लेना है confusion equal to growth और एक तो मैं आपको example भी दिखा देता हूं आपको screen पर भी show कर जाएंगे जैसे दोस्तों बहुत सारे होते before after एसे करके वीडियो बनाते हैं जैसे कोई बंदा है उसने अच्छे से transformation किया है कोई पूरी वीडियो देखेंगे तो इस तरह का clickbait आपको आना चाहिए और वीडियो में होना चाहिए यानि कि confusion आप पेदा करोगे तो आपकी वीडियो पर views आएंगे तो यह formula आपको अच्छे से याद हो जाना चाहिए और याद किया दोस्तों आपको इसे apply भी कर लेना है दो उसमें ऐसा दिखाय जाता है सस्पेंज इतना खतरना होता है दोस्तों यानि कि confusion इतना जोड़दार होता है कि है अपने देख लेते हैं टो फिर अपने उसस सीरेयल को भी पूरा देखते हैं तो दोस्तों इसी तरीके का काम आपको यूटीब पर भी करना है confusion पेदा करना अपनी audience के बीच में ताकि उनको भी लगे कि वीडियो के अंदर क्या है और वो जानने के लिए उच्छुक हो जाए और आपकी वीडियोस पर काफे सारे views और subscriber आपको मिल जाए तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और इसमें जो मैंने ट्रिक बताई है वो आपको बहुत पसंद आयोगी अगर वीडियो ज़रा से भी पसंद आये तो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेजेगा क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी टिप्स